आज कि हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss कर रहे हैं advance excel और advance excel में हम formula में नुबार पे हैं हमने formula कर दिया, हमने naming method कर दिया, आपके कुछ miscellaneous चीजे हैं चलिए उसके बारे में आपके साथ discuss करते हैं जैसे कि अगर आपने किसी cell में किसी और cell से link कर रखा है तो अगर यहां पर चलिए लिखा हुआ है आपको A1 समझ के A1 कभी कभी क्या होता इसमें name दिया होता है तो बचे पता करना होता है कि इससे कोई dependent तो नहीं है इससे dependent है यह आपको इससे प्लदा है प्रिटेंस है और dependence को करते हैं कि इससे डिपेंडन है तो जब हम नेमिंग में थार्ड यूज़ करते हैं तो थोड़ी सी कन्फूजन हो जाती है कि आखिर है कहां पे तो वहां पर इसका इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि एक्जामपल में बता हूं जैसे मैंने यहां पर कर दिया इंसर्ट और हमाया पास एक लूण अडर्गाइशन सीच होता है कि मैं आपके साथ विसकास किया था तो जिसी कि यहां हमने लास क्लास में इस पर विसकॉस किया था कि फिप्टी थाउजन है एनुवल रेट मालेजिस सेबिन परसेंट है छे साल है आज से बारह है और आज से स्टार्ट हो रहा है पूरा डिटेल आजाता है तो अगर मालेजिसे कि आपने इसको समझने की कोशिस की तो सबसे में प्रॉलम क्या हो कि यहां पर फॉर्मूला यह आपको समझ भी नहीं आया क्योंकि यह फॉर्मूला में आप देख रहे है ना यह दिख रहा होगा तो मुझे पता करना है कि किस-किस से dependent है तो formula बार में हाँ dependent होगा तो इससे dependent होगा तो चल लगिया है कि इस से भी है और इस से भी है ठीक है sir अब मुझे पता करना है कि इस से कौन को निजिए कि मुझे एक column हटाना है तो हटाने से पहले मैं चेक करना हुआ, मैं मुझे इस कॉलम को डिलीट करना है मालेचे, तो मुझे पता करना होगा है कि इससे कोई पॉमुला लिंक तो नहीं है, ओके, तो यहाँ पी इस पहले हम इसका यूज कर देते हैं, तो यहाँ आप सो फॉमुला में क्लिक करेंगे, यह फॉमुला ओर्टिंग मूड में आ जाएगा, तो सेल के डेटा नहीं, सेल के फॉमुला नहीं शोग होगा, वह आपस उन्चेक करेंगे, तो वापस आपका डेटा शोग हो जाएगा, इसके इसके देख सकते हो कि सीट में कहां कहां पर एरर है, नेक्स करेंगे, तो आपको नेक्स रहते हैं, यहां पर एरर देख रहा आपको, क्या एरर है, पॉर्टेक्टेट फॉर्मुला, इस सेल कंटें दा फॉर्मुला और नॉट लॉट फॉर्टेक्ट इट, मतलब कि पोटेक्टिन से बाहर अन्लॉक्ट कर दिया गया, इसको यह देखा रहा है, पॉर्मुला का एरर है, यह दो आपका यह दाता है, फिर आता है एवलेंट फॉर्मुला यह दो बाबाव ने यूज किया हुआ है, इस से दिखते हैं कि आपकी फॉर्मुला किस तरीके से प्रॉफॉर्म कर रही है, जाने में दिक्कत होता है, फिल्क्र लगाना पड़ जाता है, तो वास विंडो में आप इसको अड़ कर लिए, अब इससे देखते जाए है, और आप लोग करते थे, वास विंडो में आड़ कर लिए, बाद में मुझे अगर उस लोकेशन पर आना है, बस इसको डबल क्लिक करना है, मुझे इस लोकेशन के पहुल जाएगी एक क्विक लिंक जो है आप बना सकते हैं वास्विंदो से इस फाइल या किसी और फाइल के लिए अब मैं इस सीट को डिलीट कर देता हूँ या दुछर सीट वायाता हूँ अब इसे कि मांग जी कि 20 है और 30 है आगर मैं 20 को 30 में Plus करता हूँ और जैसे मैं 30 को मैं चेंज किया तुम्हीं है डिजलत आलट्यक अपडैत हो जाता है इससा है इसलरी होता है क्योकि calculation option में हमारा automatic click है तो calculation option में हमारा automatic click है इसलिए ऐसा हो रहा है है मैंने कर दूंगा तो क्या होगा कि मैं 90 करोंगा पर भी यह चेंज नहीं हुगा यहां कैलिकुलेट का तो अब ऐसा यूज क्यों करते हैं सा जिसी कि आप नहीं देखा कि इतना हुआ डेटा है और भी बहुत जाए डेटा हो सकते हैं जाम कुछी भी इंट्री करते हैं तो कल्कुलेशन पर सिंटेज करके हर इंट्री में कुछ सेकेंड्स या मिनट के लिए हो PC को हैंग कर देता है तो आप बड़े वड्याओं पर काम करेंगे तो अयसा होता है तो टेटा इंट्री करते दни स्माड़िक इंट्री करेंगे इसी प्रॉलम होती है तो हम क्या करते है कि हम एगवड़े मैनूल कर लगते को जाता है उसके बाद ये हो जाती है पिलन कल्क्वेसन चेक करने के लिए उसको के लाग आपके तो टियुआ है हमस्गेया है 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 कि का टेकलेक्येशन को Corn तो फर्मला अमें नुबार में हमने हमने मुस्टली सारे चीजिये कदम कर दी है आमने अपने उसका से चेले कुछी को दाविता है तो हमने फाइल मेनू को कर लिया हमने पिज सब्सक्राइब या अज़कर दिक्कत तो नहीं है अगर दिक्कत होगा को एसा जो मैंने न पढ़ाया हो या आप सबस्सें न पढ़ पाया हूं तो उस्से पूछ लीजेगा प्रिंटाओट लेने जा रहे हैं। इसकी मार्जिंग सेट करना होगा ना कितना मार्जिंग होगा यहां मार्जिंग कर सकते हैं। इसकी मार्जिंग सेट कर सकते हैं। है ≫ पर कि अपर को आप ले सकते है प्रिंट एरिया चिए कि अगर पैंड यहां तो यहां प्रिंट में आप देखे यह उस्ने पे लिए अपर लिए यहां इसी पर नहीं है कर लिया को प्रिंट कर लिया मतलब इससे बाहर की एरिया को प्रिंट नहीं करेंग इसे बाहर का नीचे का एरिया प्रिंट में नहीं है प्रिंट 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 अब क्या होगा कि पहले पेज पर हमारा यही प्रिंट होगा एंद दूसरे पेज़ पर बुड़ा बुड़ा डिटेल अब आताना चाहते हैं पेज़ ब्रेक्स तो आप इसको सेलेक्ट करके रिमूब पेज़ बेक कर सकते हैं है अब वैग्ज़ प्रिंट बख्षण भी फोट लोग तो अ ओड़ू पर वार्ट मार्क वाइड़ा आगां अब या अब आता है प्रिंट ताइटर जैसे कि आप देख रहे होंगे यहां पे कि जब प्रिंट हुआ तो यह जिए हैडिग्ट दिख रहा है next करते हैं तो next में भी हमां heading दिख रहा है हुआ उसने फास्ट रोग को repeat किया हुआ है print titles और यहां बिट्ट कर दिया हुआ है और इसमें कुछ चीजा और भी है इसे गिर लाइनिंग होती हो कि उसको प्रिंट करना द twenty यहां पर लाइनिंग नहीं है, मैं अगर क्लिक कर डिया, अब है इसमें लाइनिंग आ जाएगी अधरे बाहर जान जार्शन हैं, वहाँ लाइद नहीं है इसके बाद अब बात करतां हैं इसमें एक शी और है यहां आता है black and white प्रिंट करना है तो आप यहीं पर select कर सकते ओके कर दीजिए अब आपका जो tint होगा वो black and white होगा आगे है sir black and white करना है तो यहां पर draft quality करना है और row and column जो दिख रहे हैं इसको भी प्रिंट करना है और print कैसे करना चाहते हैं इस हमाले जीए मिद्ध दो बेंगे है उसके लिए हाप यह पर दियाए कि हमारा जोफे हिर्ट होता है हमारे हैं हमारे हैं एक सब्सक्राइबहरा तो आप यहां से चेंज गर दिजिए कि वान में पर जाएगा तो यहां आप आप दो ब्रेश सेक्ट करदेंगे तो 2 बेश पर ही प्रिंट हो Okay बागी सब इसके लिए जो मुझे हैं अलाइमेंट है सैप की कि सैप्स अगा उपर नीचा आगे पिछे हो तो उसका थे प्रिंट प्रिंट के यह बात करेंगे हैं तिह अन्य फिर पर कंथे और यहां कि या wraps इ संतलते ह 만भिशो है एक इसके कितने फाफारय के पर्रिंट आइस सबस्थ milyत कोपर्टीं रहा relevant के चनिंदर कुपर द्राइवेर में कि पालिट आद्स और यह अग्या थे जिंद समय की रही हेगा लगा की प्रिंट पुर्ट है थियुकू को सिट अफ साथ उत्युक्षा तो प्रिंटर के सेटिंग होती आपहा से कर सकते। जो आपzung करना चाहते हो автом फोर्ट साइज तो उसके बार यहां पिंटर करना है है या फिर इंटार वर्क को कि या जो सलैक्ट किया हुए है मैं पर नग बिच्छेज है कि इसे मां वैंडीजिये कि एक इतने पेंज और इसक्राइब पांच क्रिकाता है तो बिकालना है तो टो मैं अगर हम गया तो बहुत जादा बढले दिया में। तो उस case में हम यहां पर पुलेटेद यूज करते हैं यहां पर landscape एपोर्टेट तो हम ही सेलेटेशन कस्तम स्केलिंग क्या होना चाहिए नोज स्केलिंग, fit to sheet to one page, fit to all columns in one page, fit to all rows in one page यहां पर scaling सेलेग कर सकेए यहां पेज सेटप पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेज सेटप का option आ जाएगा ठीक है Margin है, header footer में क्या डालना है, और डाल सकते हो, sheets है आपके तो यहां से इसका setup कर सकते है तो पेज यहां समझ में आ गया? यह चाहिए तो कल से हम data menu बार को चलेंगे और कल से हम बात करेंगे import data को import कैसे करेंगी इसके बारे तो मिल दें कल से एं टाइम, okay बाए तो आपके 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 करेंगे यहाल